नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu Classes 1st Rank को और करें अपने CGVYAPAM CGPSC का सपना साकार। Download the app now.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। पिछले क्लास में हमने देखा था कुछ प्रमुख शासकों के बारे में पाण्डु वंश से, ठीक है। आज हम उसी के आगे शासकों का क्रम आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे कि कौन-कौन से और प्रमुख शासक आते हैं। तो कल हमने देखा था उदयन, इंद्रबल, फिर नन्नराज प्रथम, फिर तिबरदेव, फिर चंद्रगुप्त के बारे में देखा था, नन्नराज द्वितीय और चंद्रगुप्त के बारे में देखा था, ठीक है। अब उसी क्रम को हम आगे बढ़ाते कि चंद्रगुप्त का जो पुत्र था हर्षगुप्त, उन्होंने यहाँ शासन किया। तो इनके बारे में जानकारी क्या-क्या प्राप्त होती है? तो इनके बारे में है कि इनकी उपाधि थी प्राक महेश्वर। क्या? प्राक महेश्वर। इनका विवाह रानी वसाटा से हुआ था, जो कि मौखरी वंश की थी। मौखरी वंश की जो, आ, राजकुमारी थी रानी वसाटा, उनका विवाह हर्षगुप्त के साथ होता है। और ये जो रानी वसाटा थी वो उनका, उनके मतलब पिता का नाम क्या था? तो सूर्यवर्मा था। सूर्यवर्मा की ये पुत्री थी। तो सूर्यवर्मा की पुत्री रानी वसाटा, जो कि मौखरी वंश से संबंधित है, उनका विवाह होता है हर्षगुप्त के साथ। अब इससे एक संदर्भ और क्या देखने को मिले तो राष्ट्रीय स्तर पर जैसे हमने बात किया था कि गुप्त वंश इनके समकालीन थे, है ना, गुप्त वंश इनके समकालीन थे। उसी प्रकार अब देखेंगे कि यहाँ एक और वंश का नाम आया क्या, मौखरी वंश। तो कह सकते हैं यहाँ से कि मौखरी वंश भी इनके समकालीन रहे होंगे, जरूर कह सकते हैं। इसके तो हर्षगुप्त के समय से ही समकालीन हो जाते हैं, ठीक है, मौखरी वंश। इस जो वंश के स्टार्टिंग से नहीं मानेंगे इसको, हर्षगुप्त के समय मान सकते हैं, ठीक। तो ये हमने देख लिया मगध के मौखरी वंश के राजा सूर्यवर्मा की पुत्री जो रहती है रानी वसाटा, उससे इसका शादी हो जाता है। और इन दोनों का एक पुत्र होता है कौन? महाशिवगुप्त बालार्जुन। महाशिवगुप्त बालार्जुन जो कि इस वंश का बहुत ही प्रतापी राजा है और समस्त छत्तीसगढ़ के राजवंशों में देखा जाए तो इनका नाम बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। इनके काल को छत्तीसगढ़ का स्वर्ण काल भी बोला जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट राजा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, अब इन्होंने मंदिर का भी निर्माण कराया। किसने? हर्षगुप्त में। हर्षगुप्त ने हर्ष खुशी खुशी मंदिर का निर्माण कराया क्या? लक्ष्मण मंदिर का। लक्ष्मण मंदिर जो कि सिरपुर में है।
लक्ष्मण मंदिर जो कि सिरपुर में है। और जब हर्षगुप्त की मृत्यु हो जाती तो उसके बाद रानी वसाटा ने इसकी यादों में को चिर स्थायी करने के लिए इस मंदिर का निर्माण प्रारंभ कराया था। अच्छा, अब ये जानने के लिए मिला हमें कि हर्षगुप्त के शासनकाल जो था उस समय इस मंदिर का जो है निर्माण होना था, लेकिन इसकी मृत्यु के पश्चात इनकी जो पत्नी है रानी वसाटा, उन्होंने इसकी यादों को चिर स्थायी रूप देने के लिए, चिर स्थायी बना, चिर स्थायी बनाने के लिए इस मंदिर का निर्माण किया। कौन से मंदिर का? लक्ष्मण मंदिर का, लक्ष्मण मंदिर का, ठीक है, लक्ष्मण मंदिर का निर्माण किया। और ये लक्ष्मण मंदिर दिया है तो लक्ष्मण जी किससे संबंधित है? राम जी से संबंधित है। राम जी किसके अवतार थे? विष्णु के। तो वहाँ से रिलेट करेंगे कि विष्णु जी का मंदिर है। क्या? लक्ष्मण मंदिर जो सिरपुर का है विष्णु जी का मंदिर है। अब रानी वसाटा के बारे में बोला जाता है कि ये ना छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला संरक्षिका थी। क्या? छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला संरक्षिका, शासिका नहीं बोल रहा हूँ मैं, मैं बोल रहा हूँ संरक्षिका। संरक्षिका का तात्पर्य होता है कि उसके, उन्होंने मतलब अपने बच्चों को बहुत अच्छे से संभाला, उनके शासन को शासन के उम्र होने तक, ये समझ सकते हैं, शासन का उम्र होने तक उनकी संरक्षक के रूप में शासन किया। मतलब जो राजा तो थे उनके पुत्र ही थे, लेकिन उनकी अल्पायु थी, तो अल्पायु के टाइम पे उन्होंने एक संरक्षक के रूप में कार्य किया, तो वही थी। तो प्रथम महिला संरक्षिका के रूप में इनको जाना जाता है कि इन्हें रानी वसाटा को, रानी वसाटा को, ठीक है, छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला संरक्षिका के रूप में जाना जाता है। ठीक, अब आगे हम देखेंगे, आगे क्या देखते हैं तो महाश्रीगुप्त बालार्जुन के काल में इस जो मंदिर है उसका कार्य क्या होता है? पूर्ण होता है। यह जो मंदिर है, मंदिर के बारे में देख रहे हैं ना हम कि इसका जो पूर्ण है वो महाश्रीगुप्त बालार्जुन के समय होता है। लाल ईंटों से निर्मित नागर शैली में बना था, नागर शैली में बना था। तीन शैलियाँ होती, नागर, वेसर और द्रविड़। तो उत्तर के समय बना, इसलिए मतलब उत्तर क्षेत्र में बना है, इसलिए ऐसा समझ सकते हैं कि नागर शैली में है, ठीक है। फिर यह भगवान विष्णु का मंदिर था। मंदिर की प्रशस्ति रचना कवि ईशान ने की थी, कवि ईशान ने की थी। अब ईशान देव जो थे वो अलग है, यहाँ ईशान अलग है। ईशान देव बाणभट्ट का समकालीन व घनिष्ठ मित्र था। जो ईशान देव है ना छत्तीसगढ़ का, वो बाणभट्ट का समकालीन था और घनिष्ठ मित्र था। बाणभट्ट का समकालीन और घनिष्ठ मित्र था। अब ये बाणभट्ट कौन? तो ये बाणभट्ट आपके ना जो हर्षवर्धन है उसका दरबारी कवि हुआ करता था, ठीक है। बाणभट्ट आप इंडियन हिस्ट्री में पढ़ेंगे इनका नाम, तो उनका ये क्या घनिष्ठ मित्र हुआ करता था, कौन? ईशान देव। और इन्होंने इस मंदिर की प्रशस्ति रचना की है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है, ठीक। तो ये हमने देखा हर्षगुप्त के बारे में क्या क्या देखा। प्राक महेश्वर की उपाधि धारण की, रानी वसाटा इनकी पत्नी थी जो कि मौखरी वंश से संबंधित थी, सूर्य वर्मा की पुत्री थी, ठीक है। इस, इसके याद में लक्ष्मण मंदिर का, लक्ष्मण मंदिर जो कि सिरपुर में, उसका निर्माण किसने कराया? रानी वसाटा ने। और ये पहली छत्तीसगढ़ की महिला संरक्षिका थी, ठीक है। और इस मंदिर का कार्य महाशिवगुप्त बालार्जुन के काल में संपन्न होता है, जो कि लाल ईंटों से निर्मित होती है, नागर शैली में बना था, विष्णु जी का मंदिर है। और इसकी जो प्रशस्ति रचना है वो कवि ईशान ने की है। किसने की है? कवि ईशान ने की है। तो ये हमने याद रखा, ईशान देव बाणभट्ट का समकालीन था, इतना आपको याद रखना है।
तो ये था आपके हर्षगुप्त के बारे में। अब हम आगे देखते हैं महाशिवगुप्त बालार्जुन के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। महाशिवगुप्त बालार्जुन, महाशिवगुप्त बालार्जुन का नाम बालार्जुन कैसे पड़ा ये देखने योग्य बात है। नाम इनका महाशिवगुप्त था, लेकिन बालार्जुन कैसे पड़ा, तो इनके नामकरण के पीछे एक कहानी है कि बचपन में धनुष विद्या में निपुण थे, बहुत ही ज़्यादा निपुण थे। जैसे अर्जुन, अर्जुन बहुत ही ज़्यादा धनुष विद्या में निपुण थे, उनके जैसा धनुर्धारी कोई नहीं था। उसी प्रकार ये बचपने से ही बहुत ही ज़्यादा धनुष विद्या में निपुण थे, इस वजह से इसे बाला अर्जुन कहा गया। अब बचपने में तो बाल और अर्जुन के जैसे समान है, उसकी तुलना करने लगे तो बाला अर्जुन कहा गया, ठीक। तो ये नाम के पीछे का रीज़न है महाशिवगुप्त बालार्जुन का, ठीक। इनका शासनकाल कब से कब से कब तक था, तो पाँच सौ पंचानवे से छः सौ पचपन ईस्वी तक, पाँच सौ पंचानवे से छः सौ पचपन, लगभग साठ साल, लगभग साठ साल तक इन्होंने शासन किया। और कैसे किए तो देख लिया, कुछ समय तक तो इनकी संरक्षिका के रूप में इनके माता ने भी कार्य किया है, तो इस वजह से इनका जो शासनकाल है बहुत लंबा हो जाता है। पांडुवंशी शासकों में सर्वाधिक समय तक शासनकाल महाशिवगुप्त का रहा। किसका रहा? महाशिवगुप्त का रहा है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। पांडुवंशी शासकों में सर्वाधिक शासन महाशिवगुप्त का रहा, ये भी याद रखना है। परम महेश्वर की उपाधि धारण की। इससे पहले जो हर्षगुप्त थे उसने क्या किया, प्राक महेश्वर की उपाधि धारण की, और इसने क्या किया, परम महेश्वर की उपाधि धारण की। अब अन्य जो शासक थे इतने समय से उनके बारे में हम क्या याद करते आ रहे थे कि वो वैष्णव धर्म को मानने वाले थे, वैष्णव धर्म को मानने वाले थे। लेकिन इनमें एक अपवाद है, कौन? महाशिवगुप्त बालार्जुन। अब ये जो थे वो शैव धर्म को मानने वाले थे, यहाँ लिखा भी हुआ है, किंतु सिरपुर का पाण्डु वंश वैष्णव धर्म का अनुयायी था। तो उसमें केवल और केवल जो महाशिवगुप्त बालार्जुन है और नाम से ही महाशिवगुप्त आ रहा है, जैसे महाशिव तीवरदेव था लेकिन वो वैष्णव धर्म वाले ही थे, लेकिन ये जो महाशिवगुप्त हैं बालार्जुन वो आपके शैव धर्म को मानने वाले हैं, ठीक है, और इसके अन्य शासक वैष्णव धर्म को। तो ये आपको एक चीज़ याद रखना, डिफरेंस है ये। फिर लक्ष्मण मंदिर का जब इन्होंने निर्माण कराया, इनके काल में ही इसका कार्य संपन्न हुआ, हमने अभी देखा। वहाँ एक शिलालेख की भी प्राप्ति होती है, शिलालेख जो कि इनसे संबंधित है, महाशिवगुप्त बालार्जुन से संबंधित है। कौन सा? लक्ष्मण मंदिर शिलालेख या सिरपुर शिलालेख बोला जाता है, ठीक। फिर सेन का पाठ अभिलेख भी प्राप्त होता है। सेन का पाठ अभिलेख में इन्होंने जो था तीवरदेव, तीवरदेव के बारे में, तीवरदेव बोलता हूँ, नन्नराज के बारे में जानकारी प्राप्त हुई थी सेन का पाठ अभिलेख से, नन्नराज द्वितीय के बारे में जानकारी प्राप्त हुई थी, ठीक है, सेन का पाठ अभिलेख में, ठीक है। तो इन्होंने लिखा है यहाँ पर सेन का पाठ अभिलेख, इस अभिलेख में सामंत की तीन पीढ़ियों का उल्लेख मिलता है। सामंत की तीन पीढ़ियों का अभिलेख उल्लेख मिलता है, किसका? तीन पीढ़ियों का उल्लेख मिलता है, जिसमें शिव रक्षित, देव रक्षित, दुर्ग रक्षित। दुर्ग रक्षित बालार्जुन के समकालीन था। तो सेन का पाठ अभिलेख, इस अभिलेख में सामंत की तीन पीढ़ियों का उल्लेख है। सामंत जो रहे होंगे, इनके अंदर जो सामंत रहे होंगे उनकी तीन पीढ़ियों का उल्लेख मिलता है, जिसमें से एक थे शिव रक्षित, देव रक्षित और दुर्ग रक्षित। तो दुर्ग रक्षित दो था अंतिम, शिव देव फिर दुर्ग, शिव देव फिर दुर्ग, फिर शिव देव और फिर दुर्ग। तो जो दुर्ग रक्षित है वो इनका समकालीन था, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। अब इनके कुछ ताम्रपत्र भी प्राप्त हुए, तो सिरपुर से है तो सिरपुर का ताम्रपत्र होगा। सिरपुर से इनके सत्ताईस ताम्रपत्र मिले हैं। सिरपुर से इनके कितने ताम्रपत्र मिले? सत्ताईस ताम्रपत्र मिले, जिनका अध्ययन किसने किया था? तो रविंद्रनाथ मिश्र और विष्णु सिंह ठाकुर ने किया था। तो हम जब जो सबसे पहला लेक्चर था इतिहास का, उसमें उस टाइम हम जब देख रहे थे तो इसके बारे में हमने देखा था कि सिरपुर से जो सत्ताईस ताम्रपत्र मिले थे उसके रविंद्रनाथ मिश्र और विष्णु सिंह ने, विष्णु सिंह ने इसका अध्ययन किया था। कैसे याद किया था? तो सिरपुर में विष्णु मंदिर है तो विष्णु सिंह ने अध्ययन किया और राम विष्णु की अवतार है तो रविंद्रनाथ मिश्र। इस तरीके से हमने रिलेट करके याद किया था। फिर इनका मल्हार ताम्रपत्र भी प्राप्त होता है और एक ताम्रपत्र प्राप्त होता है बोंदा, बोंदा ताम्रपत्र। क्या? बोंदा ताम्रपत्र। इसमें पौष संक्रांति या मकर संक्रांति के अवसर पर गांव दान देने का उल्लेख मिलता है। तो बोंदा, बोंदा, बोंडा नहीं, बोंडा ताम्रपत्र अलग है। बोंडा ताम्रपत्र आपके तिवर देव का था, ये बाला अर्जुन का है बोंदा ताम्रपत्र, ठीक है। तो शिरपुर से सत्ताईस ताम्रपत्र रविंद्रनाथ और विष्णु सिंह ने अध्ययन किया। मल्हार ताम्रपत्र प्राप्त हुआ और बोंदा ताम्रपत्र प्राप्त हुआ। बोंदा ताम्रपत्र में क्या इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पौष संक्रांति या मकर संक्रांति के अवसर पर गांव दान देने की बात का उल्लेख मिलता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो ये था बाला शिव श्रीगुप्त महाशिवगुप्त बाला अर्जुन के संबंधित कुछ ताम्रपत्र, ठीक है। तो इतना हमने देखा। अब आगे देखेंगे कि इनसे संबंधित मुद्रा के बारे में। तो मुद्रा कैसे है? तो केसरी लेखयुक्त स्वर्ण मुद्रा जो बालापुर से प्राप्त होती है। बालापुर जो शक्ति क्षेत्र है ना, बालपुर, बालपुर जहाँ से आपके सातवाहन वंश के भी वो प्राप्त हुए थे सिक्के, तो वहीं से केसरी लेखयुक्त स्वर्ण मुद्रा प्राप्त होता है। कहाँ? केसरी लेखयुक्त स्वर्ण मुद्रा प्राप्त होता है। कहाँ से? तो बालपुर शक्ति से, बालपुर शक्ति से, ठीक है, जिसमें गजलक्ष्मी के स्थान पर कुकुदमान, वृषभ और त्रिशूल का अंकन है। अब अभी तक हमने देखा था कि जो भी इसमें शासक आ रहे थे क्या कर रहे थे, जैसे तिवर देव थे उसने गरुड़ का किया था और गजलक्ष्मी भी इन्होंने माना था। गजलक्ष्मी हमने देखा था, जो इनसे पहले वाले शासक थे, आ, जो इनसे पहले जो शासन करते थे आपके, क्या नाम था यार शासकों का, वंश, इनसे पहले जो वंश था आपका शरभपुरी वंश, शरभपुरी वंश, मैं भी भूल जा रहा हूँ, शरभपुरी वंश जो थे उनके जो समय में गजलक्ष्मी चलती थी, गजलक्ष्मी का अंकन होता था, तो उन्हीं को इसने आगे बढ़ाया। सारी चीज़ तो ये उनसे ही लेकर आगे बढ़ते चल रहे हैं, तो ये चीज़ भी हमें याद रखना है। तो यहाँ गजलक्ष्मी का जो अंकन होता था उसके स्थान पर इसने क्या किया, कुकुदमान, किसका, कुकुदमान, कुकुदमान की और वृषभ, कुकुदमान वृषभ और त्रिशूल का अंकन कराया, ठीक है। वो ये थोड़ा ज़्यादा मैंने लंबा खींच दिया इस पॉइंट को, क्लियर करता हूँ। जो केसरी लेखयुक्त स्वर्ण मुद्रा बालपुर शक्ति में प्राप्त होता है, जो किसका है, महाशिवगुप्त बालार्जुन का, उसमें गजलक्ष्मी के स्थान पर कुकुदमान वृषभ और त्रिशूल का अंकन है। कुकुदमान त्रिशूल वृषभ और त्रिशूल का अंकन है, कुकुदमान वृषभ और त्रिशूल का अंकन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है।
तो ये था। त्रिशूल को ऐसे रिलेट कर सकते हैं, महाशिवगुप्त बालार्जुन है, शैव धर्म को मानने वाले हैं तो त्रिशूल वहाँ पर आएगा ही आएगा। वृषभ नंदी ऐसे मान सकते हैं तो आएगा, ठीक है। तो शैव धर्म को मान रहे हैं इसलिए वृषभ और त्रिशूल आ गया। बाकी लोग विष्णु धर्म को मानते थे तो विष्णु जी की पत्नी गज लक्ष्मी, लक्ष्मी माता को मानते, लक्ष्मी को भी मान रहे हैं साथ में, इसलिए गज लक्ष्मी का उत्कीर्ण रहता था, ठीक है। फिर उपलब्धि देख लेते तो महाशिवगुप्त बालार्जुन का शासनकाल छत्तीसगढ़ के इतिहास का स्वर्णकाल कहलाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनके शासनकाल में सभी क्षेत्रों में चहुमुखी विकास हुआ था, चहुमुखी विकास हुआ था। साथ ही शिवगुप्त का शासनकाल धार्मिक सहिष्णुता के नाम में श्रेष्ठ था। मैंने आपको जब इसके बारे में बता रहा था छत्तीसगढ़ का इतिहास स्वर्णकाल है करके, तो क्यों मैंने बताया था कि इसमें सभी जो धर्म थे प्रॉपर रूप से, मतलब प्राय प्राय सभी धर्मों का विस्तार हुआ था, तो इसलिए धार्मिक सहिष्णुता का में श्रेष्ठ था, धार्मिक सहिष्णुता में श्रेष्ठ था, इसलिए भी इसे छत्तीसगढ़ का स्वर्णकाल कहा जाता है। और उसके अलावा और एक पॉइंट क्या है कि चहुमुखी विकास हुआ था, ठीक है, जिसके कारण सभी धर्मों ने स्वतंत्रता पर विकास किया था, ये हम पढ़ लिए। फिर इसमें कौन कौन से बौद्ध धर्म, वैष्णव धर्म, शैव धर्म। शैव धर्म का तो स्वयं अनुयायी था और इनके टाइम में जो इनके पिता के जो विष्णु मंदिर था, इनके पिता के समय में जो कार्यकाल में चालू हुआ था, क्या लक्ष्मण मंदिर सिरपुर का जो विष्णु मंदिर है तो वो भी बना। शैव धर्म को खुद मानता है तो शैव धर्म भी बनाया इसने, क्या अनेक मंदिर बनाए, कौन कौन से बनाए, वैष्णव धर्म देख लिए, शैव धर्म देख रहे हैं। गंधेश्वर महादेव मंदिर जो सुरमित सिरपुर में ही है, बालेश्वर भट्टारक शिव मंदिर जो कि सिरपुर में ही है, सिद्धेश्वर महादेव मंदिर और अंडल देव मंदिर, अंडल देव मंदिर जो कि खरौद क्षेत्र में है, अंडल देव जो कि खरौद क्षेत्र में है, इंद्रबल ने बसाया था खरौद, ठीक है, तो हाँ अंडल देव मंदिर का निर्माण कराया। फिर सिद्धेश्वर महादेव मंदिर का पलारी में निर्माण कराया, पलारी आपके बलौदा बाजार क्षेत्र में, पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। महाशिवगुप्त ने सिद्धेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण कराया कहाँ, बलारी में, ठीक है। फिर बालेश्वर भट्टारक शिव मंदिर कहाँ, सिरपुर में। तो सिरपुर में दो, एक गंधेश्वर एक बालेश्वर, गंधेश्वर और बालेश्वर। तो नाम में बालेश्वर, नाम में बालार्जुन है तो बालेश्वर, बालार्जुन से बालेश्वर कर लेंगे, बालेश्वर भट्टारक। और गंधेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण कराया, गंधेश्वर महादेव मंदिर तो बहुत ही फेमस है, ठीक है। तो ये था उनके समय में शैव धर्म में विकसित हुए मंदिरों का क्रम। और वैष्णव धर्म तो हमने देख लिया है, शैव धर्म भी देख लिया, अब बौद्ध धर्म देखते हैं। तो इनके समय में अनेक बौद्ध विहार का निर्माण कराया गया था, अनेक बौद्ध विहार का निर्माण कराया था, जिसकी जानकारी आप ना आगे देखेंगे जब हम ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांत पढ़ेंगे तो उसमें जानकारी प्राप्त होगी। तो महाशिवगुप्त बालार्जुन के समय में ही आया था, छः सौ उनचालीस ईस्वी के आसपास आता है ना वो। और इनका कार्यकाल कब से था, पाँच सौ पचानवे से छः सौ पचपन, हाँ साठ साल, छः सौ पचपन तक था। तो इसी समय आया था। तो यहाँ अनेक बौद्ध विहार का निर्माण कराया गया था, जिसका वर्णन ह्वेनसांग की यात्रा वृत्तांत में मिलता है, ठीक। तो ये था उपलब्धि के बारे में। अब इनके समकालीन शासक कौन कौन से थे, तो पुष्यभूति या पुष्यवर्धन, हर्षवर्धन, जो कि मैंने अभी बताया, जब सिरपुर के लक्ष्मण मंदिर का जो प्रशस्ति रचना करता है कौन रहता है, ईशान देव। और इसका घनिष्ठ मित्र कौन रहता है, बाणभट्ट। तो मैंने बताया था कि ये हर्षवर्धन का दरबारी का भी होता था। तो इसके समय में हर्षवर्धन हो गए, वर्धन वंश या पुष्यभूति वंश इसके समकालीन हो गए। किसके समकालीन, इस वंश का भी मान सकते हैं, और मुख्य रूप से देखा जाए तो महाशिवगुप्त बालार्जुन का, ठीक है।
चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय, ये भी इंपॉर्टेंट। और नलवंशी शासक विलासतुंग, नलवंशी शासक विलासतुंग, विलासतुंग के बारे में हमने पढ़ा था, राजीव शिलालेख, राजीव मंदिर का निर्माण करता विलासतुंग हो गया। नलवंशी शासक भी इसके समकालीन हैं, पुलकेशिन द्वितीय जो चालुक्य शासक है वो भी, और पुष्यभूति वर्धन वंश हर्षवर्धन। तो ये दोनों तो आपके इंडियन लेवल पर हैं और ये आपका स्थायी लेवल पर है नलवंशी शासक, ठीक है। इसके अलावा हमने देखा था वाकाटक वंश से संबंधित भी देखे थे और शरभपुरी वंश तो देखा ही देखा, और साथ में हमने देखा था कि गुप्त वंश के आसपास भी इनके समकालीन रहे होंगे, ठीक है। ये भी हमने बताया था, ये भी जब हम इसको चालू करते लेक्चर को तो मैंने बताया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हैं। तो लगभग लगभग गुप्त वंश तो अंतिम आ गया था, बाकी लेकिन ये सब जो जो सब थे वो इसके आसपास ही इन्होंने भी अपना विस्तार किया था, ठीक है। तो समकालीन शासक में मुख्य इन तीनों का नाम याद रख लेना आप, पुष्यभूति, चालुक्य और नलवंशी, क्योंकि ये महाशिवगुप्त बाला अर्जुन से रिलेट कर रहे हैं ना, महाशिवगुप्त बाला अर्जुन के बारे में पढ़ रहे हैं, तो उनसे संबंधित ये तीन शासक समकालीन शासक हैं। फिर अन्य पॉइंट में देखते हैं, महाशिवगुप्त बालार्जुन शासन के पश्चात कुछ शताब्दी तक रणकेशरी व शिवनंदी का शासन रहा। रणकेशरी और शिवनंदी का शासन रहा, तो ये कौन है? तो ये इनके आगे जो आते हैं, जो इनके पुत्र थे, हमने जब शासकों का क्रम देखा था तो रणकेशरी और शिवनंदी, तो रणकेशरी शायद इनका भाई था और जो शिवनंदी है इसका पुत्र था। जी हाँ, यहाँ लिखा गया है शिवनंदी इनका पुत्र है और रणकेशरी इनका भाई था, ठीक है। भावदेव रणकेशरी ऐसे कुछ था, केवल रणकेशरी था, भावदेव रणकेशरी तो पुराना है, रणकेशरी केवल रणकेशरी नाम था। तो उनका शासन रहा। ऐहोल अभिलेख के अनुसार चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय, ऐहोल अभिलेख ना, एरण अभिलेख नहीं, ऐहोल अभिलेख, एरण अलग है, ऐहोल अलग है। तो ऐहोल अभिलेख के अनुसार चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने दक्षिण कौशल पर आक्रमण कर पाण्डुवंश समाप्त कर दिया। अब इस प्रकार इनकी समाप्ति हो जाती है क्योंकि पुलकेशिन द्वितीय ने आक्रमण कर दिया। किसके पश्चात? महाशिवगुप्त बालार्जुन के पश्चात ना, उनके रहते रहते नहीं किया क्योंकि बहुत ही पावरफुल शासक था। उनके जाने के बाद इन्होंने आक्रमण करके इस शासन को समाप्त कर दिया। <coughs> सॉरी। फिर पांडुवंशी शासक तिवरदेव का राजिम प्लेट, जो राजिम प्लेट जो है ताम्रपत्र सत्रह सौ पचासी ईस्वी में प्राप्त हुआ था, जिसे इस वंश के बारे में पहली बार जानकारी प्राप्त होती। तो कभी पूछा जाए आपसे क्वेश्चन में कि जो सोम वंश है, सिरपुर के पांडु वंश है, उनके बारे में सर्वप्रथम जानकारी कहाँ से प्राप्त होती? तो तिवरदेव का जो राजिम प्लेट है, तिवरदेव का राजिम प्लेट सत्रह सौ पचासी में जो प्राप्त हो वहाँ से प्राप्त होती तिवरदेव का ना। तो हम तीन प्लेट प्राप्त किए थे ना, राजिम का, फिर बालोद का, फिर बोंडा का, तो राजिम का सत्रह सौ पचासी में प्राप्त होता, वहीं से इसके बारे में जानकारी प्राप्त होती। तो ये था आपका महाशिवगुप्त बालार्जुन के बारे में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को तीन से चार बार जरूर देखिएगा, आग्रह है मेरा आपसे, क्योंकि आपको तभी याद होगा, ये ऐसे याद नहीं होगा कि आप एक बार देख लिए तो याद हो गया। और नोट्स प्रिपेयर कर रहे तो आप नोट्स से पढ़िएगा, ठीक है, लेकिन आप इस वीडियो को बहुत ही आराम से एक से दो बार देख सकते हैं, तब ये जाकर कहीं आपको याद होगा। सबको मुश्किल जाएगी, मुझे भी हुआ था, अभी तक मैं भी कहीं कहीं पर भूल जा, भूल जाता हूँ, तो आप भी इसे दो से तीन बार याद जरूर करिएगा, देखिएगा वीडियोस को, ठीक है।
ये शासन क्रम जो बता रहे थे कि महाशिवगुप्त बालार्जुन के समय के जो शासक थे, समकालीन शासक, तो ये हर्षवर्धन हो गए वर्धन वंश के, ठीक है। विलासतुंग हो गया नलवंश का, पुलकेशिन द्वितीय हो गया जो चालुक्य वंश का था, फिर नरसिंहवर्मन जो है वो नरसिंहवर्मन प्रथम जो है पल्लव वंश का है, ठीक है। तो चालुक्य शासक जो पुलकेशिन द्वितीय उन्हीं उसी ने यहाँ आकर आक्रमण किया और समाप्त किया था इस वंश को, ठीक। तो ये आपको याद रखना है। और ये नर्मदा जो, जो नदी दिख रही है यहाँ मैप में दिखा रहा है इसलिए मैं बता दे रहा हूँ आपको, मैप आपको विजिबल है तो इस क्षेत्र को ना उत्तरापथ बोलते थे और नर्मदा नदी के नीचे वाले क्षेत्र को दक्षिणापथ बोलते थे, ठीक है। क्या दक्षिणापथ इस क्षेत्र को, इस क्षेत्र को उत्तरापथ। ये आपके इंडियन हिस्ट्री का पार्ट होता है, लेकिन यहाँ विजिबल है तो मैं इस चीज़ को आपको क्लियर कर दिया, ठीक। तो ये था महाशिवगुप्त बालार्जुन के बारे में। अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि जो हेनशंग आते हैं उनका यात्रा वृत्तांत क्या क्या रहा, और मैकल के सोमवंश को देख लेते हैं, बाण वंश के बारे में देख लेंगे, फिर अगले लेक्चर में हम कलिंग के सोमवंश को कवर करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर आपको किसी प्रकार का डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस जो सीरीज़ जो चल रही है हमारी छत्तीस समस्त छत्तीस संपूर्ण छत्तीसगढ़ का, उसका आपको अपडेट मिलता रहे समय समय पर। और इस सेशन को, इस सीरीज़ को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जो भी आपके जैसे पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं जिनको इनकी ज़रूरत है, तो वो इससे पढ़ सके, ठीक है। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद। आगे देखते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।